गुड आफ्टरनून फ्रेंड्स, और हम पढ़ते हैं, ठीक है, हम पढ़ते हैं पावर पॉइंट स्टडी, ठीक है। पावर पॉइंट स्टडी में हम पढ़ेंगे lucent, ठीक है, lucent के बारे में पढ़ेंगे, lucent में, ठीक है, इसके बारे में lucent, ठीक है। आप पढ़ रहे हैं पावर पॉइंट स्टडी, ठीक है। आज है बारह जनवरी, ठीक है। हम पढ़ेंगे lucent के बारे में, lucent के बारे में भाग बारह, lucent का भाग बारह में पढ़ेंगे बौद्ध धर्म के बारे में, ठीक है, जो कि अपना चल रहा था टॉपिक बौद्ध धर्म के बारे में, उसके बारे में अपन लोग पढ़ेंगे, ठीक है। बौद्ध धर्म के बारे में जो भी रह गया था वो पढ़ेंगे अपन, बौद्ध धर्म के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। क्या हुआ था कि जो लाइट चली गई थोड़ी देर में आ जाएगी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। देखना क्या हुआ, छः अपन ने बौद्ध धर्म के बारे में कितना पढ़ लिया था कि महात्मा बौद्ध बुद्ध ने, ठीक है, महात्मा बुद्ध में क्या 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 किया था, छः साल की अवस्था में ये ये चीज़, मतलब जो जो चीज़ देख ली थी कि मतलब लास्ट में पढ़ा था, प्रथम दृश्य देखा था इन्होंने वृद्ध का, दूसरा दृश्य देखा था रोगग्रस्त व्यक्ति का, ठीक है, तीसरा दृश्य देखा था इन्होंने मृतक व्यक्ति का, और चौथा देखा था प्रसन्न सन्यासी का, ठीक है। ये चार दृश्य देखे थे। इन चार दृश्य के दृश्य के बाद के बात का पढ़ना है अपन को, कौन सा, बौद्ध धर्म, बौद्ध धर्म, ठीक है, किसके बारे में, महात्मा बुद्ध के बारे में, ठीक है। अब इनका क्या कहाँ से पढ़ना था, इनका पढ़ना था कि छः, इन्होंने कितने छः वर्ष तक इनकी तपस्या कितनी, छः वर्ष तक, छः वर्षों तक क्या की इन्होंने, घंघोर तपस्या की, ठीक है, परिश्रम, परिश्रम एवं घोर तपस्या, तपस्या की। किसने, गौतम बुद्ध ने घोर तपस्या की। कितने, छः वर्षों तक इन्होंने क्या की, घोर तपस्या की, ठीक है, जिसके, जिसके बाद इन्हें ज्ञान की प्राप्ति हो गई, ठीक है। और इनके क्या कर, इन्होंने पांच सन्यासियों को, ठीक है, पांच सन्यासियों को, पांच सन्यासी को क्या दिया, एक तरीके पांच सन्यासी को प्रथम उपदेश दिया, फर्स्ट उपदेश दिया, ठीक है। कितने, ओनली पांच सन्यासी को इन्होंने क्या दिया, उपदेश दिया, ठीक है। प्राप्त ब्रह्मा, ये मतलब आ, कौन से पांच हाँ ब्राह्मण सन्यासी, पांच संन्यासी थे ये, ब्राह्मण सन्यासी थे, जिन्होंने क्या किया, इन्होंने फर्स्ट उपदेश दिया, ठीक है। इन पांच संन्यासी को, पांच संन्यासी का नाम क्या है, इन पांच संन्यासी के नाम निम्न है, ठीक है। पहला का नाम था भद्रित, ठीक है। दूसरे का नाम था बप्पा, ठीक है। तीसरे का नाम था अश्वजीत, अश्वजीत, ठीक है। चौथे, चौथे का क्या नाम था, महानाम, और लास्ट का क्या नाम है, कौंडिन्य, ठीक है। ये पांच संन्यासी थे जिन्होंने अपना पहला उपदेश दिया, ठीक है। किसने दिया, महात्मा बुद्ध ने पहला उपदेश दिया। इस पहले उपदेश को इन्होंने क्या किया कि धर्म चक्र, इस पहले उपदेश का क्या नाम रखा, धर्म चक्र प्रवर्तक, ठीक है, धर्म चक्र प्रवर्तन, ठीक है। इस पहले उपदेश का क्या नाम रखा, धर्म चक्र प्रवर्तन का नाम रखा, ठीक है, इसके पहले उपदेश का। और ठीक है, महात्मा बुद्ध ने सबसे ज्यादा उपदेश कहाँ दिए, इनके सबसे अधिक, सबसे ज्यादा उपदेश, ठीक है, सबसे ज्यादा महात्मा बुद्ध ने कहाँ पे उपदेश दिए, इन्होंने सबसे ज्यादा उपदेश कहाँ पे दिए, इन्होंने सबसे ज्यादा उपदेश दिए श्री बस्ती में। क्या हुआ, इन्होंने महात्मा बुद्ध ने सबसे ज्यादा उपदेश कहाँ पे दिए, श्री बस्ती में इन्होंने सबसे ज्यादा उपदेश दिए, ठीक है, सबसे ज्यादा उपदेश दिए इन्होंने। और बौद्ध धर्म का सबसे अधिक प्रचार, ठीक है, बौद्ध धर्म का सबसे अधिक प्रचार, ठीक है, इसमें लास्ट दूसरा पॉइंट डालो, सबसे ज्यादा प्रचार, सबसे ज्यादा प्रचार कहाँ पे किया गया, गौतम बुद्ध का सब, गौतम बुद्ध ने अब इस मतलब बुद्ध धर्म का सबसे ज़्यादा प्रचार, ठीक है, इसका किया गया कौशल राज्य में, ठीक है, कौन से, कौशल राज्य में, कौशल राज्य में। इसमें क्या हुआ, सबसे ज़्यादा गौतम बुद्ध ने अपने प्रचार, प्रचार किए, किसमें, कौशल राज्य में सबसे ज़्यादा बुद्ध, बुद्ध धर्म का प्रचार हुआ, ठीक है, कौशल राज्य में सबसे ज़्यादा प्रचार हुआ, ठीक है। इनके पांच प्रिय शिष्य थे, किसके, बुद्ध के कितने, पांच प्रिय शिष्य, पांच प्रिय शिष्य, ठीक है, इनके क्या थे, पांच प्रिय शिष्य थे। इन पांच श्रियों के श्री, प्रिय शिष्यों के नाम निम्न है, अनुरुद्ध, ठीक है, आनंद, उपाल, उपाली, ठीक है, सरीपुत्र, ठीक है, कौन सा था? सरी, सरी पुत्र, और सातवां था मुद गलियन, ठीक है, ठीक है, मुद, ठीक है, ये थे इनके पांच शिष्यों के नाम। अनुरुद्ध आनंद, ठीक है, हाँ अनुरुद्ध जी है आनंद, ठीक है, अनुरुद्ध आनंद, उपाली सरीपुत्र और मगध गलियन, ठीक है, गलियानंद, इनके पांच प्रिय शिष्य थे, इसके महात्मा बुद्ध के पांच प्रिय शिष्य थे, ठीक है। ये हो गया इनके बारे में, ठीक है। और इनकी, इनके त्रिरत्न थे, ठीक है, किसके? बुद्ध भिक्षुओं के निवास को बिहार का, ठीक है। इनके क्या है? इनके त्रिरत्न है, ठीक है, त्रिरत्न, ठीक है, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड इनके प्रिय रत्न थे। बुद्ध धर्म संघ, बुद्ध धामा सामा, बुद्ध धामा, बुद्ध धामा और संघ, ठीक है। इनके क्या थे? तीन, तीन रत्न थे, ठीक है। किसके? बुद्ध के क्या थे? तीन रत्न थे, ठीक है, जिनके बारे में बताया गया कि बुद्ध के कितने रत्न थे? तीन रत्न थे। बुद्ध, ठीक है, बुद्ध धामा और संघ, इनके क्या थे? तीन रत्न थे, ठीक है, बुद्ध के तीन रत्न थे। अब गौतम बुद्ध की मृत्यु कहाँ हुई और किस कारण से हुई, ठीक है, इसकी एक इसके बारे में बताते हैं। बुद्ध के जीवन के बारे में जो लास्ट पॉइंट जो भी जितना था उसको बता दिया, ठीक है। इन्होंने क्या किया था, क्या किया था बुद्ध ने अपना बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए, ठीक है, इन्होंने क्या किया था? बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए, प्रचार के लिए ये कहाँ गए? पावा, ठीक है। अब ये पावा गए, ठीक है, पावा में इन्होंने क्या किया? बौद्ध धर्म का क्या किया, एक तरीके से बौद्ध को, बौद्ध का अपना प्रचार कर रहे थे, ठीक है, बौद्ध धर्म के मतलब एक तरीके से बुद्ध जो प्रचार कर रहे थे बौद्ध धर्म के बारे में कर रहे थे, ठीक है। तो बुद्ध का प्रचार प्रसार कर रहे थे कहाँ पे? पावा में। यह है मल्लों की राजधानी, ठीक है, राजधानी है, ठीक है। तो क्या हुआ, मान लो कि ये राजधानी है, ठीक है, राजधानी पावती, जहाँ पे इन्होंने एक चंदू नामक, ठीक है, यहाँ पे क्या मिला, चुंदू नामक एक एक लोहार मिला, ठीक है। ये क्या था, एक लोहार था, ठीक है। इसने क्या किया, लोहार की आम वाटिका थी, ठीक है, आम वाटिका, ठीक है। तो ये इन्होंने बुद्ध ने क्या किया, चंदू नामक लोहार मिला जिसकी आम वाटिका में बुद्ध ने क्या किया, ठहरे थे। तो इसने क्या किया था, किसने, इसने चंदू नामक ने क्या किया था, इसने सूकर मच्छर, मतलब जो पिग होता है ना उसका मतलब मीट, ठीक है, इन्होंने उसके मीट को खाने के लिए किसको दिया, बुद्ध को दिया, ठीक है। तो बुद्ध ने उसको चीज़ को ग्रहण कर लिया, ठीक है। तो ग्रहण करने के बाद बुद्ध को, ठीक है, किसको दिया, बुद्ध को। तो उन्होंने इस चीज़ को क्या कर लिया, ग्रहण कर लिया। इसके बाद इन्हें बुद्ध को रक्त त्रयासर मतलब खून की क्या हुई, उल्टियाँ हुई। बुद्ध को क्या हुई, खून की उल्टियाँ हुई। इसके बाद भयानक पीड़ा हुई। इसको खून की उल्टियाँ होने के बाद क्या हुई, बुद्ध को पीड़ा हुई, ठीक है। इस पीड़ा से, इसकी पीड़ी पीड़ा की वेदना के बाद भी यह कुशीनगर की राजधानी पहुंच गए। कौन, बुद्ध पहुंच गए कुशीनगर, कुशीनगर पहुंच गए। इस वेदना के बाद भी क्या पहुंच गए, बुद्ध कुशीनगर पहुंच गए। मतलब अब, अब देखो एक कुशीनगर पहुंच गए, जो मल्लाल, जो मल्लागढ़ की क्या थी, मल्ला की गणराज्य की राजधानी थी, ठीक है। इसके बाद इन्होंने, इसी के बाद मतलब इस कुशीनगर पहुंचने के बाद इन्होंने 80 साल, मतलब उसी टाइम 80 साल की अवस्था में मतलब इन्होंने क्या किया, इन्होंने अपने प्राण त्याग दिए। बुद्ध ने असहनीय पीड़ा के कारण अपने क्या किए, प्राण को त्याग दिया। इन्होंने क्या किया, अपने प्राण को त्याग दिया। बुद्ध ने अपने प्राणों को यहीं पर त्याग दिया, ठीक है। कितने, अस्सी अस्सी वर्ष की, अस्सी साल की अवस्था में इन्होंने अपने प्राणों को त्याग दिया, ठीक है। कहाँ पे, कुशीनगर में इन्होंने प्राणों को त्याग दिया। किसके कारण त्याग दिया, चुंदू नामक लोहारी ने आम्र वाटिका में क्या थे, बुद्ध ठहरे थे। तो इसने क्या किया, सूकर मच्छर मतलब एक सुअर का मांस खिला दिया, किसको, बुद्ध को खिला दिया। जिसके बाद उन्हें खून की उल्टियाँ हुई और उन्हें खून की उल्टियों के बाद इनको तेज पीड़ा हुई। जिसके बाद भी यह कुशीनगर जो कि कहाँ पे, मल्ला की गणराज्य की राजधानी है, वहाँ पे पहुँच गए, ठीक है। कौन, बुद्ध पहुँच गए, जहाँ पर उनकी 80 वर्ष की अवस्था में 443 ईसा पूर्व में इनकी मृत्यु हो गई, ठीक है। किसकी, बुद्ध की मृत्यु हो गई।
बुद्ध की मृत्यु वहीं पर हो गई, ठीक है। ठीक है, बुद्ध के चार, बुद्ध बुद्ध धर्म के बारे में अपन और पढ़ते हैं। बुद्ध के चार आर्य सत्य, ठीक है, कौन से? बुद्ध के चार आर्य सत्य, ठीक है। बुद्ध के क्या है? चार आर्य सत्य हैं, ठीक है, इनके बारे में हम पढ़ते हैं, ठीक है। नंबर एक दुख, नंबर एक दुख, नंबर दूसरा दुख समुदाय, नंबर तीसरा दुख निरोधी, और नंबर चौथा दुख निरोधगमनी प्रतिपाद, ठीक है। इनके चार आर्य सत्य हैं, ठीक है। क्या है संसार में चार, इन्होंने बताया इस चीज के बारे में, ठीक है। दुख, इसमें क्या है? संसार में सर्वत्र दुख है और जीवन दुखों का कष्टपूर्ण है, ठीक है। इन्होंने बताया दुख, संसार क्या है? दुखों का, संसार क्या है? संसार दुखों का, संसार में सर्वत्र दुख है, मतलब इन्होंने बताया संसार में सर्वत्र दुख है, ठीक है। क्या है? संसार में सर्वत्र जो जीवन के दुखों और एवं कष्टों से पूर्ण है, जो जीवन के दुखों एवं कष्टों से, कष्टों से क्या है? पूर्ण है, ठीक है। इन्होंने बताया है दुख के बारे में, बुद्ध के चार आर्य सत्य, ठीक है, दुख समुदाय, ठीक है।
ठीक है, इन्होंने बताया कि कोई भी वस्तु का, संसार की कोई भी वस्तु, ठीक है, कोई भी वस्तु का कोई ना कोई दुख, कोई ना कोई दुख का कारण अवश्य है। ठीक है, कोई भी वस्तु, यहाँ पर डाल लो प्रत्येक, प्रत्येक वस्तु का कोई ना कोई कारण है जो दुख का कोई ना कोई कारण अवश्य होता है जो दुख का कारण है। ठीक है, मतलब संसार की कोई भी वस्तु सुख, सुख नहीं देती हमेशा। ठीक है, कभी ना कभी इसके दुख का कारण है। दुख का अंत क्या है? दुख का अंत संभव है। दुख का अंत क्या है? संभव है। तो उसमें लास्ट है दुख के मूल अविद्या, अविद्या का विनाश, अविद्या का विनाश का उपाय, विनाश का उपाय अष्टांग, अष्टांगिक मार्ग है। ठीक है, ये क्या है? दुखों के बारे में, बुद्ध के चार आर्य सत्य के बारे में, जिनके बारे में बताया गया है। ठीक है, दुख के बारे में बताया गया है। फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक और शेयर करना नहीं भूलें। इसके बाद आपको इसमें और बुद्ध के अष्टांग मार्ग भी पढ़ाए जाएंगे। ठीक है, अभी बुद्ध का इसमें बहुत सारा रह गया है। ठीक है, बुद्ध के बारे में पढ़ाया जाएगा आप लोगों को। फ्रेंड्स, जितने से जितने हो सके लोगों को जोड़िए। ठीक है, और जो लोग रह गए हैं उन लोगों को भी बोल दीजिए। इस बार मतलब लेखपाल हुई, ठीक है, लेखपाल का पेपर हुआ, और भी सभी चीज़ों के लिए मतलब lucent हर किसी में आएगी। ठीक है, ये सब लोगों को पता है। और lucent इतनी बढ़िया मतलब डीपली तरीके से कोई पढ़ा दे तो आप उससे पढ़ लीजिए। अगर आपको कंटेंट समझ में आ रहा है तो जितने लोगों को जोड़ सके उतने लोगों को जोड़िए। ठीक है, आपको lucent की क्लास रोज़ मिल जाएंगी।
ठीक है, lucent की आपको रोज़ क्लास मिल जाएंगी इसी टाइम शाम को छः बजे।